सब्सक्राइब करें तुडे नूस 24 एक्स सीविन को और दबाए इस बेल आइकन को यान अगर आपका वजन धर्ती पर 100 किलो है तो मंगल पर कम गुरुद्वा कर्शन के कारण आपका वजन मातर 37 किलो ही रह जाएगा मंगल पर एक ज्वाला मुकी है जिसका अनाम है उलंपस मून वज्यानिकों कमाना है कि ये आज भी सक्रिय है ये ज्वाला मुकी लगभग 27. 23.3 किलोमीटर उचा है इसकी उचाई प्रित्वी के हवाई स्थेथ सबसे उचे ज्वाला मुकी मौन की और मांट इवरिस्ट से लगभग 3 गुना ज्यादा है उदारन के तोर पर ये ज्वाला मुकी उतनी ही जगह में फैला है जितनी जगह में पूरा फ्रांस है ये माना साल 1669 मिडच के खगोल विड ने एक उन्नक दूरवीन का उप्यो कर मंगल ग्रह देखा मंगल ग्रह के बारे में अनोखी बात ये भी है कि ये ग्रह प्रित्वी से ज्यादा चोटा शुश्क और ठंडा है वज्यानिकों ने दवा किया है कि मंगल पर एक साल प्रित्वी के 68 87 दिनों के बरबर है इसके अलाबा यहां कुछ बातें असी हैं जो उसे प्रित्वी जैसा ही बनाती हैं जैसे यहां जवाला मुखी है घाटी है और चार मौसम भी हैं ये मौसम प्रित्वी से ज्यादा लंबी होते हैं एक तरफ जहां मंगल और प्रित्वी में बहुत सी सम वहीं एक बहुत बड़ी असमानता भी है और वें यहां की हवा मंगल की ज्यादातर हवास एहरीले हूं जिसमें बड़ी संख्या में कार्वल डाय ऑक्साइट घुली होती है। मंगल पर एक नहीं बलकी दोचांग हैं जिनकी नाम है फोबोस और डिमोस माना जाता है कि मिसल की राट घानी काहिरा का नाम मंगल ग्रे के बाद ही पढ़ा है। 3 तक मंगल प्रित्वी से 3.5 मिल की दूरी पर स्थित है। ये करीब 60,000 वर्षों में प्रित्वी के इतना करीब आया है। साल 2287 तक ऐसा होना बंद नहीं होगा मंगल की सतह चट्टानी है जिसके खेसकने की घटनाएं आमतर पर होती रहती हैं। की सुखी और पथरीली सतह की तस्वीर देखते ही ग्रहपर अनुखे वातावरण का अनुखावर कराती हैं। वज्यानिकों का ये भी कहना है कि मंगल ग्रहपर सौर मंडल का सबसे बड़ा परवत है। यहां की घाटियां भी इतनी बड़ी है कि यदि यह प्रित्वी पर होती तो यूयोक से लेकर लौस अंजिल्स तक फैली होती। गर्मियों में यहां सबसे स्यादा ताप्मान माइ 27डी सेल्सियस होता है। वही सर्गियों के समय में यहां कां 1.633डी सेल्सियस तक पहुंच ज़ाता है। अगर हम प्रित्वी की तुलनास और मंडल के अने ग्रहों से करें तो उनमें मंगल ही एक ऐसा ग्रह जिसमें काफी कुछ प्रित्वी की समान है। इसी कारण से मंगल पर अभियान लगातार तेज हो रहे हैं। यहां जीवन की तलाश की जा रही है। मंगल पर इतनी सारी जानकारी के अलावा अग वाइग्यानिकों का उद्देश यह पता करना है कि क्या यहां जीवन संभर्व है या नहीं और क्या कभी लोग यहां आकर रह सकते हैं। टुडे नूज 247 की रपोर्ट